तो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं टीवीएस मोटर शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में हमारे लिए आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं और साथ ही साथ इसके जो क्वार्टर टू के रिजल्ट्स अनाउंस होने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट ने क्या एस्टिमेट्स लगाए हुए हैं वो भी आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले यहाँ पे स्टॉक के टारगेट्स बता देता हूँ। अभी अगर आप यहाँ पे देखोगे तो स्टॉक यहाँ पे ट्रेड कर रहा है around twenty seven fifty eight rupees के अराउंड और यहाँ पे आप देखोगे स्टॉक के लिए एक रेंज थी जिस रेंज को यहाँ पे इसने पिछली बारी ब्रेक करा था, ब्रेक करके रीटेस्ट करने जब आया था तो दोबारा फेल होके इसी रेंज के अंदर आ गया था। अब ये दोबारा से यहाँ पे ऊपर जा रहा है और यहाँ पे इस रेंज को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है आज के दिन में। अब अगर आज ये सक्सेस हो जाता है इस चीज़ में और यहाँ पे अगर ये twenty seven forty seven rupees twenty seven forty seven rupees के ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है, क्लोजिंग दे देता है, ये चीज़ याद रखना, तो फिर यहाँ पे इसमें हमें अपमूव देखने को मिल सकता है और जो नियरेस्ट टारगेट देखने को मिलेगा वो होगा हमारा यहाँ पे two thousand eight hundred fifty rupees का। ये हमारे लिए पहला टारगेट होगा अगर यहाँ पे इस रेंज से आज बाहर निकलता है तो और क्लोजिंग देता है तो। तो ये फिलहाल के लिए इसमें अभी लेवल निकल के आ रहा है। जब ये लेवल ब्रेक होगा ट्वेंटी एट फिफ्टी का तो हमें फिर इसमें और अपमूव ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक देखने को मिल सकता है। तो ये लेवल अभी फिलहाल के लिए निकल के आ रहे हैं। इसमें डाउन साइड आपको जब तक नहीं देखने को मिलेगा जब तक यहाँ पे ये ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ के नीचे क्लोजिंग नहीं दे देता, तब तक आपको इसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। अब उसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पे जो इसके क्वार्टर टू के रिजल्ट्स आने वाले हैं आज, उसको लेके यहाँ पे मार्केट ने क्या एस्टिमेट लगाया है। सबसे पहले यहाँ पे रेवेन्यू की बात कर लेते हैं कि यहाँ पे रेवेन्यू को लेके क्या एस्टिमेट निकल के आया है, तो वो है यहाँ पे nine thousand five hundred fifty two crore का। ये यहाँ पे रेवेन्यू एस्टिमेट करा गया है। और उसी के साथ साथ यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करें तो वो यहाँ पे सेवन हंड्रेड फोर करोड़ का, ये यहाँ पे नेट प्रॉफिट का एस्टिमेट है। अर्निंग पर शेयर की बात करें तो यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट थ्री रुपीज़ का यहाँ पे अर्निंग पर शेयर एस्टिमेट करा जा रहा है। तो ये फिगर्स यहाँ पे निकल के आ रही हैं। अब देखना ही है कि जब आज रिजल्ट्स अनाउंस होंगे तो क्या वो रिजल्ट्स इस एस्टिमेट को बीट कर पाते हैं मार्केट के या फिर नहीं कर पाते। तो उसके लिए बने रहना चैनल पर, जैसे रिजल्ट्स आएंगे मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।